हे गाइस, देखो आज मैं आपको एक ऐसा स्टॉक बताऊंगा जो लगभग जो है हज़ारों परसेंट का रिटर्न देता है हर साल, हर साल हज़ारों परसेंट का रिटर्न देता है। और मैं आपको बोलूँगा कि एक बार खुद ही देख लो तो आपको लगेगा कि हाँ भाई क्या गलत है और क्या सही है करके। जब खुद ही देख लोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन ये एक चीज़ याद रखिएगा, सभी चीज़ का एक प्रोसेस होता है, सभी चीज़ों का एक प्रोसेस होता है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट अगर मान लेते हैं किसी कंपनी में आप जॉब करते हो तो आपको दो दिन में प्रमोशन हो जाए या फिर उसका हेड बना दिया जाए या कुछ भी, है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। दो दिन के अंदर कुछ भी नहीं होता। तो सभी चीज़ का एक प्रोसेस होता है, वही प्रोसेस के साथ ये कंपनी भी आपको रिटर्न दे रहा है। तो बस आपको कुछ भी नहीं करना है, केवल प्रोसेस को फॉलो करना है और बहुत आसान है। वो प्रोसेस फॉलो करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, बस एक बार देख लो किस तरीके से कंपनी मुनाफा निकाल के दे रही है। तो सबसे पहले कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ शॉर्ट में। लगभग प्रमोटर्स के पास 60% की हिस्सेदारी है और जो फॉरेन वाले हैं उन्होंने वो कितना माल उठा रखा हो आप सोच सकते हो, गेस कर सकते हैं, लगभग 25% के आसपास, लगभग 25% के आसपास उठा रखे हैं। डोमेस्टिक वालों के पास माल बचा ही नहीं है, केवल 9% या 8% उठाया उन्होंने, सोच लो। अब पब्लिक के पास क्या बचा भाई, कुछ भी नहीं बचा। जो लगभग 7-8% बचा है वही है, नहीं तो लगभग वो भी कभी-कभी नहीं मिलता अगर प्रमोटर्स यहाँ हटा लेंगे, क्योंकि कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है, कोई परेशानी वाली यहाँ पर बात नहीं है। और सबसे पहले तो मैं आपको कंपनी का प्रॉफिट दिखाना चाहूँगा ईयर ऑन ईयर, क्योंकि कंपनी अगर खुद ही प्रॉफिट नहीं कर पा रही है और अगर ये स्टॉक भाग रहा है तो कभी भी गिर सकता है। लेकिन अगर कंपनी प्रॉफिट कर रही है, जेन्युइन प्रॉफिट कर रही है और फिर कंपनी आपको जो है आपको भी अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दे रही है, तो याद रखो कल को अगर स्टॉक मार्केट में गिरावट भी होता है तो कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर हम देखेंगे नेट प्रॉफिट आपको बताया जा रहा है, तो पहले कितना था ये ईयर ऑन ईयर आप देख लो, लगभग 2017 में आपको बताया जा रहा है, फिर 18, 19, 20, 21 आपको बताया जाएगा। तो लगभग यहाँ पर देख सकते हैं कितना 539 के आसपास था, फिर देख सकते हैं 700, फिर देख सकते हैं 787, मतलब 900 को जा, 800 को जाने वाला था। फिर देख सकते हैं यहाँ पर थोड़े बहुत प्रॉब्लम देखने को मिली। अब ये प्रॉब्लम क्यों देखने को मिली वो भी देख लेते हैं। ये ईयर में कौन सा ईयर था आपको पता चल लगा, तो ये था 2020। आपको पता था कि 2020 में भाई कितनी परेशानी देखने को मिली। 2020 के मार्च में ही कोविड आया था और पूरा साल बर्बाद गया था, इसके वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिला। तो हम इसको क्या करेंगे भाई, इसको इग्नोर करेंगे। लेकिन फिर अभी देखो 2021 में तो यहाँ पर इस हिसाब से यहाँ पर कितना था 800, तो यहाँ पर कितना होना चाहिए था 900 के आसपास होना चाहिए था, यही होना चाहिए था ना अकॉर्डिंग टू प्रॉफिट के हिसाब से। और फिर नेक्स्ट ईयर कितना हुआ था, 1000 के पार होना चाहिए था। एकदम देख सकते हैं सीक्वेंस में चल रहा, एवरी ईयर कंपनी बहुत जोरदार प्रॉफिट कर रही है। तो चार्ट में भी देख सकते हैं कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है लगभग देख सकते हैं 400 से लगभग 1000 के आसपास पहुंच चुका है, मतलब कंपनी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में चल रही है। कंपनी का रेवेन्यू भी बहुत सही बढ़ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं एवरी ईयर। हाँ, हालांकि 2020 में बस थोड़ी बहुत प्रॉब्लम देखने को मिली थी बस। और ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा बुलिश भी देखने को मिला, तो अच्छे स्टॉक्स कभी भी आपको बुलिश ही देखने को मिलेंगे। अब कंपनी के बारे में जान लेते हैं। कंपनी का यहाँ पर देखते हैं स्ट्रेंथ, तो सबसे पहले स्ट्रेंथ देखते हैं जो कि 9 है, और उसके बाद देखते हैं वीकनेसेस क्या-क्या देखने को मिलते हैं। तो वीकनेस केवल 4 है, अपॉर्चुनिटी केवल, अ, कंपनी के पास 3 है और थ्रेट केवल 3 है। मतलब सबसे ज़्यादा कंपनी के पास क्या है तो स्ट्रेंथ है, कंपनी के पास बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है देखने को मिलेगी।
तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, केवल एक रुपये से ये शेयर चलना स्टार्ट हुआ था, देख सकते हैं केवल एक रुपये से। और आज के डेट में कंपनी ने देख सकते हैं लगभग सिक्सटी फोर थाउजेंड का रिटर्न दिया, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा रिटर्न दे रखा है लगभग। तो इसलिए मैं आपको बोलना चाहता हूँ, कंपनी छोटा हो या बड़ा, एक रुपया वाला हो या दो रुपया वाला, लॉन्ग टर्म में जिस हिसाब से आपको रिटर्न निकाल कर देता है ना, आप सोच नहीं पाओगे। और सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि 2001 से चलना ये स्टार्ट हुआ, 2021 ही यहाँ पर हुआ, मतलब पिछले 20 साल में इस कंपनी ने यहाँ पर देख सकते हैं सिक्सटी फाइव थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया। सोच लो केवल 20 साल में सिक्सटी थाउजेंड, अगर मान लेते केवल 60 का ही जोड़ लेते, केवल सिक्सटी थाउजेंड परसेंट का, तो भाई 10 साल में इसने कितना रिटर्न दे दिया होगा। एक मान लेते हैं लमसम, जब आज के डेट में है तो मतलब आप सोच सकते हैं कि एक साल में इस कंपनी ने कितना रिटर्न दिया होगा पर ईयर के हिसाब से, मतलब 10 साल में इस कंपनी ने थर्टी थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया होगा। 10 साल में। 5 साल में इस कंपनी ने कितना रिटर्न दिया होगा तो फिफ्टीन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया होगा। सोचो 5 साल में फिफ्टीन थाउजेंड परसेंट, तो भाई साल भर में भी इस कंपनी में काफ़ी ज़्यादा हज़ारों परसेंट, तीन चार हज़ार परसेंट का इस कंपनी ने रिटर्न दिया होगा। सोच लो तीन चार हज़ार परसेंट का। तो इसलिए बोलता हूँ कि कोई भी कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए खरीदो। देखो कितनी कई बार यहाँ पर भी देखो हर्डल्स देखने को मिली, कई बार गिरावट देखने को मिली है। यहाँ पर अगर आप देखो देख सकते हैं लगभग के कंपनी कितना, तो 80% गिर चुकी थी, देखो 80%। और ये केवल एक ही बार नहीं है, हालांकि 20 साल का चार्ट है तो दिख नहीं रहा होगा सही तरीके से, कई बार स्टॉक गिरा, कई बार स्टॉक गिरते हुए नजर आया, सोच लो। और कंपनी का नाम है हैवेल्स। लगभग आजकल के डेट में हैवेल्स एक नया ब्रांड बन चुका। कल के डेट में जब एक रुपये के आसपास था, आज से लगभग जो मैं आपको बोलूँगा बीस साल पहले ऐसे कंपनी को कोई भी नहीं पूछता था, आप खुद ही देख लो। तो ये होता है कंपाउंडिंग, जितना लॉन्ग टर्म आप स्टॉक रखते हो उतना बड़ा आपको मुनाफा देखने को मिलेगा। और ये स्टॉक्स में अगर आप बड़ा भी पैसा लगाते हो तो लगभग ये मैं आपको बोला हूँ फिक्स डिपॉजिट से कई गुना ज़्यादा रिटर्न निकाल के देगा और लॉस नहीं देगा। तो लंबे समय वाले स्टॉक्स होते हैं। तो लगभग कितना हो गया पर ईयर के हिसाब से, कितना हो गया थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का परसेंट हो गया, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड परसेंट। आप सोचो पर ईयर। और ये आज के रेट में आप माल बेच भी सकते हो ओपन मार्केट में और अपना पैसा बाहर निकाल भी सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हालांकि जब यही स्टॉक जब एक रुपये के आसपास होते हैं, दो रुपये के आसपास होते हैं, तो क्या होते हैं, सर्किट में होते हैं, तो आप बेच भी नहीं सकते और निकाल भी नहीं सकते। प्रॉब्लम यही होती है, सही है, क्योंकि बायर्स कभी हावी हो जाते हैं, कभी सेलर्स हावी हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इसीलिए बोलता हूँ छोटे स्टॉक्स में कभी कभी लंबा रुका करो, है कि नहीं है। तो देखो थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड परसेंट मतलब काफ़ी अच्छा एवरेज यहाँ पर निकाला गया। पर मंथ आप सोच लो कितना परसेंट का रिटर्न देखने को मिला होगा, पैसा डबल से भी कई गुना ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन ये सारा बेनिफिट आपको लॉन्ग टर्म में देखने को मिलता है। अब बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं भाई इवेक्सिया के बारे में, इवेक्सिया लाइफ केयर में आपको गिरावट देखने को मिल रही है, तो मैं आपको बोलूंगा देखो भाई ये स्टॉक ऑलरेडी ज़्यादा गिर चुका है, ऑलरेडी ज़्यादा गिर चुका है। अब अगर आप बेचोगे तो मुझे लगता है कि ज़्यादा परेशानी आपको देखने को मिले। भाई खरीदने के टाइम में अगर आप माल बेच रहे हो तो मैं क्या ही बोल सकता हूँ वहाँ पर, सही है। फिर भी मानता हूँ कि स्टॉक थोड़ा बहुत ऊपर से गिर चुका है। अभी देखा मैंने आपको हैवेल्स को भी दिखाया, लगभग वो भी तो एटी परसेंट गिर चुका था, eighty four percent, eighty four percent. लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी कि हैवेल्स खराब कंपनी है, हैवेल्स अच्छी कंपनी नहीं है। होता है, बजाज फाइनेंस में भी गिरावट देखने को मिला था, लगभग पचास रुपये तक वो स्टॉक गया था और पचास रुपये से लगभग वो स्टॉक वापस पाँच रुपये पे आ गया था, उसमें भी गिरावट देखने को मिली थी। विप्रो में भी आपको गिरावट देखने को मिला था, चार सौ रुपये तक गया था, चार सौ रुपये से वापस जो है लगभग जो ट्वेंटी एट रुपीज़ के आसपास आ चुका था।
सोच लो, बहुत अच्छी अच्छी कंपनी में आपको गिरावट देखने को मिली है। आँख बंद करके मैं आपको बता रहा हूँ, देखो स्क्रीन भी चेंज नहीं कर रहा हूँ। बजाज फिनसर्व में भी लगभग बहुत बड़ी गिरावट हुई थी, देख लो कंपनी जब आई थी तो। तो जितने भी बड़े बड़े लोग हैं बने हैं आजकल के डेट में दुनिया में, वो गिर के ही उठे हैं, तभी वो मजबूत हैं आजकल के डेट में, याद रखो। सही है, आज से लगभग जो पच्चीस साल पहले जब जेफ बेजोस ने बोला था कि मुझे इंटरनेट बेस्ड काम करना है, तो सभी लोग बोलते थे ये पॉसिबल नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता, लोग नहीं आएंगे खरीदने के लिए, क्या है ये सब, मतलब नहीं हो सकता, हम लोगों तक नहीं पहुंच सकते। आजकल के डेट में देख सकते हैं, मतलब जेफ बेजोस पहले ऐसे व्यक्ति हैं जो लगभग वर्ल्ड के फर्स्ट रिचेस्ट पर्सन वो तो हैं, वो अलग बात नहीं है, लेकिन इतने लंबे समय के लिए हैं, मतलब इतने लंबे समय से हैं और अभी भी कितना रहेंगे बोलना मुश्किल है, सोचो। तो इसीलिए मैं आपको बोलना चाहता हूं कि इवेक्सिया लाइफ केयर भी गिर चुका है, कंपनी अभी लगभग बहुत बड़ी काम करने वाली है कि बस इसका एक प्लांट लगने दो, जो इस कंपनी ने बोला है कि एक जो प्लांट लगाने वाली है और ये अपना जो है पूरा जो ये एडवर्टाइज भी कर रही है, जो प्लांट लग जाएगा तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक जो आपको अच्छा खासा रिटर्न देना आपको स्टार्ट कर देगा। और भाई कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खुद ही देख सकते हो ना, कंपनी यहाँ पर देख सकते हैं वर्चुअली डेट फ्री, एकदम कंपनी डेट फ्री है, फिर क्या तकलीफ है, समझा करो। कंपनी डेट फ्री है और इतने बड़े बड़े कंपनियों के बीच में यहाँ पर आ रही है, देख सकते हो पीडीलाइट, आरती, दीपक, टाटा, अल्केम, ये बहुत बड़ी बड़ी कंपनी, उसके बाद आता है यहाँ पर देख सकते हैं इवेक्सिया लाइफ केयर। और प्रमोटर्स ने भी माल नहीं बेचा, तो फिर गिरावट की वजह क्या है, ये भी मैंने आपको बताया था। प्रमोटर्स ने भी यहाँ पर देख सकते हैं माल बेचा भी नहीं है अभी रिसेंट में, देख सकते हैं माल नहीं बेचा रिसेंट में, फिर भी गिरावट देखने को मिल रही है। पहले तो लगभग यहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी टू परसेंट के आसपास था, अभी अभी हालांकि थोड़ा बहुत बढ़ाया गया है। और यहाँ पर देखो फिर लगभग फॉरेन वाले ने भी बढ़ाया, तो फिर गिरावट क्यों देखने को मिल रही है? गिरावट की वजह समझो, कंपनी को कैश की जरूरत है क्योंकि एक कंपनी एक नया प्लांट लगा रही है, इस वजह से कंपनी यहां से पैसा निकाल के वहां डाल रही है। याद रखो काउ मिल्क समझा करो, जो एक होता है कि लगभग वो वहां से आपको परमानेंट प्रॉफिट है, तो ये कंपनी जो है यहां से अपना प्रॉफिट निकाल के वहां दे रही है और इसके वजह से नया प्लांट सेटअप करने में कंपनी को थोड़ी बहुत तकलीफ हो रही है। और जिस दिन हो जाएगा यही स्टॉक लगभग आपको 500-600 परसेंट का रिटर्न देना स्टार्ट कर देगा। कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ सही है। कंपनी में अगर डेट भी रहता तो मैं समझ सकता हूं कि भाई वोडाफोन आइडिया जैसा डेटा है, इसलिए कंपनी कभी भी चल बस सकती है, लेकिन ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो यही मैं बोल रहा हूँ कि हैवेल्स जैसे बहुत बड़ी बड़ी कंपनी में गिरावट देखने को मिला, बस थोड़ा पेशेंस रखो और अच्छा खासा आपको रिटर्न देखने को मिल जाएगा बहुत जल्द ही। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स आपको देखने को मिलता है। देखो मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिले। जैसे कि एंजल में देखो, एंजल में लगभग N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और जहाँ तक चार्जेस की बात रही तो डीमेट अकाउंट यहाँ बिल्कुल फ्री में ही होता है, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरनेट में जो हर जगह देखने के लिए मिलता है। तो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। और यहाँ पर आपको पूरा एक वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है जिसमें बताते हैं कि ये शॉर्ट टर्म के लिए है, लॉन्ग टर्म के लिए, intraday, future option, Nifty, bank Nifty, ये सारी चीज़ आपको बताई जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है।